Hello Everybody Friends, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे जो Traffic Police दवारा Hand Signal दिये जाते हैं और दोस्तों जब आप कोई भी Driver अपने दोस्तों वहिकल चलाता है और Driver के दवारा जो Signal दिये जाते हैं Hand Signal उनके क्या मतलब होते हैं उनके दवारा आप क्या समझ सकते हैं कि सामने वाला आपको क्या इसारा कर रहा है तो Friends, यह Manual Signal होते हैं Traffic Signal एक होते हैं Friends, हमारे आप Traffic के जो Signal दिये गए हैं उनके According अपना रास्ता ले उनके According दोस्तों आप अपने रास्ते पर चलें लेकिन कुछ होते हैं Friends, Manual Signal जिसके बारे में हम आपको बताने वाले हैं तो Friends, देखे यहाँ पर जो Sign दिये गए हैं सबसे पहले हम बात करेंगे Friends, Hand Signal by Driver Driver दोरा जो आपको Hand Signal दिये जाते हैं वो Signal आपके किस परकार के होते हैं तो Friends, पहले हमने हमारी वीडियो में भी दोस्तों एक दो क्वेस्टन अपनोड किये थे जिसके उपर हमें कमेंट भी मिले थे कि सर इसका यह अनस्वार है इसका यह अनस्वार है पर Friends, मैं आपको बता दू इमेजिज लगबग सेम है आपको उनके डिफ्रेंज डोड़ना पड़ेगा कि डिफ्रेंज क्या होता है और आपको उनके डिफ्रेंज देखकर यह समझ सकते हैं कि उसका exact transfer क्या होगा तो देखे Friends, तो पहली इमेज आपके सामने show हो रही है उसमें देखे आपको क्या बताया गया है यहाँ पर देखे Friends, आपको एक इमेज दी गई है इस इमेज में आप देखे ड्राइवर ने आपको एक हाथ दिया गया है अपको ड्राइवर अपने राइट हैंड साइड का Friends देखे हाथ बाहर निकला हुआ है लेकिन अगर Friends इसका मतलब देखे तो यह मतलब भी हो चकता है कि ड्राइवर राइट साइड मूरना चाहता है या फिर राइट साइड की लेन में आना चाहता है बट देखे यहाँ पर क्या डिफ्रेंस है इसके दो जोस्तों जो इसमें हाथ बाहर दिया गया है उस हाथ से वो क्या दोस्तों साइन देना चाहता है क्या वो बताना चाहता है तो देखे फ्रेंस आपने यहाँ पर देखना है कंप्लेट गाड़ी में क्या मूमेंट हो रही है तो यहाँ पर देखिए left hand side का दोस्तों indicator जल रहा है driver ने right hand side का indicator दे रखा है और left hand side उसने हाथ निकाला हुआ है यानि friends इसका मतलब यह है कि driver left hand side मुरना चाहता है और right hand के जो भी दोस्तों driver है जो भी दोस्तों गाड़िया चल रहा है इसको यह इसारा कर रहा है आदुमागर कि वो right hand side से जा सकते हैं और उसको left hand side मुरना है तो यह इसका मतलब होगा इंटेंट तू मूँग दा left or left turn driver left मुरना चाहता है इसलिए friends आपको वो right hand side से इसारा कर रहा है कि आप right hand side से जा सकते हैं तो यह इस image का मतलब होगा next image देखे friends आपके सामने next image भी इसक्रीके से सामने आपके होगी इस इमेज में जो driver है उसका देखे लिए indicator देखे friends आपका indicator जो दिया गया है वो दिया गया है right hand side का और driver ने straight हाथ किया हुआ है friends right hand side बाहर हाथ निकाला हुआ है दे रहा है तो इसका जो मतलब होगा friends वो होगा आपका intent to move to right और change lane to right या तो driver right hand side की lane में आना चाहता है या वो बुढ़ना चाहता है तो यह इसका exact answer होगा तो इसमें friends आप ये देखकर पैचान सकते हैं कि इसकी हाथ की moment नहीं है इसमें straight hand दिया हुआ है right hand side और right hand side का इसका indicator भी जल रहा है तो ये इसका exact answer होगा उसके बाद next image देखिए friends आपको नहाँ पर एक next image दी गई है इस image का मतलब आप देखकर ये देखिए friends यहाँ पर इसका क्या मतलब होगा driver ने दोनों indicator दिये हुए हैं देखिए friends दोनों indicator जल रहे हैं driver के और driver ने right hand side का हाथ उपर उठाया हुआ है यानि friends driver क्या कहना चाता है intent to stop यानि driver रुकना चाता है friends अगर दोनों hand का दोस्तों दोनों side के आपको इंडिकेटर दिये जाते हैं आपको भी पता होगा friends दोनों side के जब भी इंडिकेटर दिये जाते हैं वो parking indicator बोले जाते हैं हमारे कहीं पर भी हमें अपनी गाड़ी drive करन है यानि आपको रुकने के लिए इसने बोला हुआ है कि ये रुका हुआ है driver intent to stop तो stop रुकने की वो कोशिज कर रहा है तो इसका exact answer होगा next देखिए next भी यहाँ पर आपको एक image दी गई है इस image में देखिए friends आपको क्या बताया गया है कई बार क्या करते है friends driver अपनी position को right hand side ले जाकर आपको indicator देदेगे ताकि आप right hand side से over take कर लेगे बट कई बार क्या होता है friends driver आपको right hand side का हाथ निकाल कर आपको इसारा करता है आगे जाने का कि आप आगे जा सकते हैं आप over take कर सकते हैं तो यहाँ पर देखे इस image से आप समझ भी सकते हैं कि इस image में वो क्या बताना चारहा है तो यह है friends उसके बाद जो next जो images आपके सामने होगी friends यह होगी आपकी traffic police की traffic police जो आपको hand signal देती है जिसके दोरा आपको बताया जरता है कि आप आगे जा सकते हैं रुख सरना है क्या है तो friends यह manual sign होते हैं traffic police के दोरा जो आपको बताये गए है तो देखे friends यहाँ पर जो आपको image दे गई है पहली ही image देखे friends आपके सामने इस तरीके से एक image बनेगी इस image को देखकर आपने यह पहचानना है कि इस image का मतलब क्या होगा तो friends यहाँ पर देखे जो traffic police का सिपाही आपको दोस्तों निर्देश दे रहा है वो निर्देश क्या है देखे तो start one side vehicle तो एक side के vehicle को दोस्तों वो start कर रहा है और दूसरे side के vehicle को देखे friends उसने अपने right hand side से रोका हुआ है यानि एक side का vehicle जा सकता है और एक side तो उसने रोक है उनको stop कर रहा है अपने right hand side से यानि वो क्या कह रहा है friends की सामने के vehicle रुक जाए तो stop vehicle coming from front तो ये front के vehicle को रोकने के लिए दोस्तों इसारा कर रहा है next image देखिए यहां पर आपको एक image दी गई है जिसमें friends देखिए जो traffic police अधिगारी है उसका face जिस side है उसने friends अपने पिछे के जो vehicle है उनके तरफ left hand side से हाथ किया हुआ है यानि उसके पिछे से जितने भी दोस्तों vehicle आ रहे हैं उनको वह रुकने के लिए कह रहा है कि वो र इसारा किया हुआ है next image को देखिए friends यह image आपके सामने होगी इस image में देखिए traffic police अधिकारी आपको क्या इसारा कर रहा है तो friends जो हमने पिछे की image आपको दिखाई थी उस image में हमने आपको बताया था कि left hand side जब straight हो तो मतलब है कि वो पिछे के वानों को friends रोग रहा है और यहां पर देखिए उसमें left hand जो उसका left hand है वो तो इसमें निकाला ही हुआ है friends सामने से उसमें front hand side आपको stop का इसारा किया हुआ है याणि आप देख सकते हैं कि पीछे के विकलों को और सामने के विकलों को यह रोग रहा है friends और आपके left और right hand side के विकलों को यह आने जाने अपना right hand side का दोस्तों front जो उनके सामने के विकलों है उनको stop किया हुआ है और जो उनके friends left hand side vehicle है उनकी तरफ से दोस्तों उसने अपना रता open किया हुआ है यानि वो जा सकते हैं तो देखिए friends यहां पर यह कह रहा है to start vehicle approach from left यानि left side से जो उसके विकलों आ रहे हैं उनको य इसका exact answer है next image में देखिए friends आप next image में यहां पर देखिए friends अगर straight hand है तो आप समझ सकते हैं कि left hand side जा निकाला हुआ है तो यहां पर यह क्या कह रहा है to start vehicle coming from right यानि right से जो विकलों आ रहे हैं उन विकलों को यह कह रहे हैं कि आप जा सकते हैं और left hand से इसने रोका हुआ है इसका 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 आपका exact answer होगा friends आपका to change sign तो sign change करने के लिए दोस्तों यह आपको दिखा रहे हैं यह आपको बता रहे हैं कि यह आपका निजदेश होगा sign change करने का next image देखिए next image में to start one side vehicle तो यहाँ पर देखिए friends एक side के vehicle को stop किया हुआ है एक side के vehicle को यह कहा गया है कि आप जा सकते हैं तो इसमें friends आप देख सकते हैं कि right hand side के vehicle को यहाँ पर stop किया गया है तो यह होगा friends इस image का मतलब उसके बाद next image देखिए आप next image आपके सामने है जिसमें आपको यहां पर बताया गया है to start wiggle on t-point यह t-point के लिए दोस्तों sign यूज किये जाते हैं इस परकार के जिसमें आपको एक side आपको right hand side से भी दोस्तों left hand side से भी wiggle को रोका गया है और आपके दोस्तों जो right से भी wiggle आ रहे हैं उनको भी रोका गया है तो यह इसका देखिए मतलब आप समझ सकते हैं friends इस image का जिसका मतलब होगा to start wiggle on t-point तो t-point के लिए यह sign दिया जाता है उसके बाद next image आप देखिए friends इस image में आपको पुलिस अधिकारी क्या बता रहे हैं तो इसका मतलब होगा to give VIP solution कई बार friends आपने देखा होगा कई बार गभी आप travel जाते हैं तो वहाँ पर VIP vehicle जब जाते हैं friends तो इस परकार के दोस्तों निर्देश दिये जाते हैं traffic police के दुआ रहे हैं उसके बाद next image देखिए friends आपके सामने होगी इस next image में पुलिस अधिकारी आपको क्या बताने की कोशिश कर रहे हैं तो manage vehicle on T-point ये भी friends आपका T-point से related है जिसमें आपको दो हैंड दिये गए हैं दो तरीके चापको बताया गया है तो ये कुछ परकार की image है friends जिसका मैं आपको दोस्तो फीडिया भी provide कर दूँगा आप दोस्तो हमारे email id पर यहां पर आपको screen पर निज्चे email id की दोस्तो flash हो रही है आप इस email id पर मुझे दोस्तो comment कीजिए वहां पर friends आपको ये PDF format में भी मिल जाएगी वहां पर भी आप इनको अच्छे से देख पाएंगे तो उमीद है friends आज का ये वीडियो आपको पसंद आया होगा आज evening में friends 8 pm हम दोस्तो सभी traffic ads जितनी भी traffic low है उनके उपर दोस्तो आज की वीडियो लेके आने वाले हैं तो मिलेंगे friends आपके रात को आठ बेजित एक और न्योंग वीडियो में